ओवरनाइट हमने मूंग दाल को सोक करके रखा था। अब मैंने इसको अच्छे से वॉश करके इसका पानी निकाल दिया है। तो चलिए इसको ग्राइंडिंग जार के अंदर ऐड कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक टमाटर, दो लाल मिर्च और साथ में डालेंगे एक अदरक का टुकड़ा जो कि एक इंच अदरक है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसका पेस्ट बना लेंगे और इसको एक मिक्सिंग बॉल में ऐड कर लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है एक लौकी का टुकड़ा जिसको कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसको इसके अंदर ऐड कर देंगे। साथ में डाल रहे हैं आधा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि लौकी अपने आप ही पानी रिलीज़ कर देती है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार है। अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो चलिए दो मिनट के लिए इसको छोड़ देते हैं, उसके बाद पैन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर पैन हमने ले लिया है, हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। बहुत ही कम ऑयल में हम इसको बनाकर तैयार करेंगे। तो वन लैडल फुल हमने ये बैटर लिया है और इस तरीके से पैन पर डालकर इसको स्प्रेड कर लेंगे। अगर आप इसको ज़्यादा पतला बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर कोई पानी ऐड नहीं किया है। तो इस तरीके से हल्का हल्का इसको प्रेस करते हुए स्प्रेड कर लेंगे। तो जब ये एक साइड से सिक जाए तब हम इसको फ्लिप कर लेंगे। ये मूंग दाल के चीले और लौकी के चीले बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होते हैं, इनको सिकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं दोनों साइड से अच्छे से ये क्रिस्प हो गया है, सिक चुका है। तो चलिए इसको उतार लेते हैं और इसी तरीके से सारे चीले बनाकर तैयार कर लेंगे। तो चलिए सारे चीले बनाकर तैयार कर लेते हैं और यहाँ पर बहुत ही टेस्टी चीले गर्मा गर्म चाय के साथ हमने सर्व कर लिए हैं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। Bye bye.